आज बात करने वाले हैं बिहार बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2022 की एक बुक के बारे में, जो कि है चक्षु पब्लिकेशन की।
ये बुक जो है हंड्रेड परसेंट सिलेबस के अकॉर्डिंग गारंटीड है। इक्कीस सौ से भी ज्यादा एमसीक्यू प्रश्न दिए हुए हैं, चार साल के सॉल्व पेपर दिए हुए हैं और ये पुस्तक हर हाल में अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ मानी गई है। बड़ी डिटेल सिलेबस यहाँ पर आपको दी हुई है। इंग्लिश की बात करें, पैसेज यहाँ पर दिए हुए हैं प्रैक्टिस के लिए। वहीं हिंदी की बात करें, अलग अलग चैप्टर को बड़े डिटेल से यहाँ पर बताया गया है। रीजनिंग को भी बड़े डिटेल से बताया गया है और इसकी एक्सप्लेनेशन दी हुई है वो बहुत अच्छे से दी हुई है, बड़ी डिटेल से दी हुई है। जीके सेक्शन में भी जो चीजें एग्जाम से रिलेटेड है उसको बहुत अच्छे से कवर किया हुआ है। जैसे यहाँ पर देख लीजिए, बॉक्सेस के माध्यम से जीके में काफी अच्छे से बता रखा है। तो इस तरह से हर एक सेक्शन को अच्छे से कवर किया गया है बुक के अंदर और साथ ही साथ हर एक चैप्टर से जो है पचास से लेकर के सौ से ऊपर प्रश्न यहाँ पर दिए हुए हैं। और ये बुक जो है आपको नियरेस्ट मार्केट में और साथ ही साथ ऑनलाइन भी फ्लिपकार्ट और अमेजन के माध्यम से अवेलेबल होगा। लिंक मैं नीचे दिया हूँ, या तो आप नियरेस्ट मार्केट से या फिर ऑनलाइन के माध्यम से आप इस बुक को खरीद सकते हैं। चलिए आइए क्लास की शुरुआत करते हैं।
पर पहला क्वेश्चन देख लीजिए क्या है हमारा, एक प्रगतिशील कक्षा में, एक प्रगतिशील कक्षा में क्या होना चाहिए? ऑप्शन ए, विद्यार्थी के द्वारा ज्ञान की संरचना की जाती है। ऑप्शन बी, विद्यार्थी के द्वारा निष्क्रिय रूप से ज्ञान प्राप्त किया जाता है। ऑप्शन सी, विद्यार्थी के द्वारा ज्ञान को उसी रूप में दोहराया जाता है, या फिर शिक्षक के निर्देशों के अनुसार विद्यार्थी के द्वारा ज्ञान का अनुसरण किया जाता है। तो एक प्रगतिशील कक्षा में क्या होता है बताइए। छियानवे में देखिए, छियानवे में आंसर क्या हो जाएगा, एक प्रगतिशील कक्षा में जो विद्यार्थी होता है वही ज्ञान का सर्जन करता होता है, वही ज्ञान को क्या करता है, वही जो है ज्ञान, पूरा जो प्रगतिशील कक्षा होती है उसकी केंद्र बिंदु ही बालक होता है। तो बालक के द्वारा ही, बालक ही जो है ज्ञान का निर्माता होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा कि एक प्रगतिशील कक्षा में विद्यार्थी के द्वारा ज्ञान की संरचना की जाती है। चलिए चलते हैं हम लोग आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न देख लीजिए क्या है यहाँ पर। क्वेश्चन है, सतत एवं समग्र मूल्यांकन में क्या शामिल है? सत्तानवे में ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से पढ़िए और बताइए क्या आंसर होगा। देखिए यहाँ पर जितने लोगों का आंसर आ रहा है डी, उनका बिल्कुल करेक्ट है। देखिए सतत और समग्र मूल्यांकन में विविध प्रकार की रणनीतियों का प्रयोग करते हुए दोनों संरचनात्मक और संकलनात्मक आकलन का प्रयोग किया जाता है। चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला सवाल देख लीजिए क्या है यहाँ पर आपके लिए। देखिए अगला क्वेश्चन जो आपके लिए यहाँ पर है वो है हमारा, आपकी कक्षा के एक विद्यार्थी को विभिन्न स्रोतों से यह बार बार बताया गया है कि उसके सामाजिक वर्ग के लोग शैक्षिक क्षेत्र में निम्न स्तरीय प्रदर्शन करते हैं, यानी उनका जो पूरा पीढ़ी है, जो उनकी जात है, है ना, उनकी जाति के लोग कभी अच्छा प्रदर्शन नहीं किए हैं शिक्षा के अंदर में, तो वो बच्चे भी सोच लिया है कि अब हम भी नहीं प्रदर्शित कर पाएंगे क्योंकि हमारी पीढ़ी जो है शिक्षा में काफ़ी पीछे है। तो इस रूढ़िवादिता को, है ना, एवं परिमाणिक रूढ़िवादी आशंका के प्रभाव को कम करने के लिए एक शिक्षक के तौर पर आप क्या पहल करोगे, क्या करोगे? ऑप्शन आपके सामने है। देखिए पहला ऑप्शन है यहाँ पर कि इस प्रकार के सरोकारों का अनदेखा करें करना चाहेंगे तो बिल्कुल अनदेखा नहीं करना चाहिए, आप एक टीचर हो, इस प्रॉब्लम को एड्रेस करना चाहिए। बी नंबर में आते हैं, विभिन्न सामाजिक वर्गों के विद्यार्थियों के बीच प्रतियोगिता आयोजित करनी चाहिए, है ना। तो विभिन्न जो सामाजिक वर्ग के विद्यार्थी हैं उसके बीच अगर प्रतियोगिता आयोजित करोगे और उनको लगता है कि वो पहले से पीछे हैं तो वो और इन्फीरियर फील करेंगे खुद को, अगर कम मार्क्स आ गया तो, है ना। तो ये भी आपको नहीं करना है। ऑप्शन नंबर सी में आते हैं। देखिए सी है यहाँ पर, विद्यार्थी से पढ़ाई छोड़कर किसी अन्य, ये तो चीज आप कह ही नहीं सकते हो। अगर विद्यार्थी नहीं पढ़ रहा है तो उसको पढ़ाई में लाना है, उसको छोड़ने की सलाह बिल्कुल भी नहीं देना है ना।
डी नंबर में आ जाते हैं। डी नंबर है विभिन्न सामाजिक वर्गों के रोल मॉडल से संबंधित कहानियां दोहराना चाहिए, उसको इंस्पायर इंस्पायरेशनल स्टोरी सुनाओ आपकी, उनकी जाति के लोग, है ना, किए ही होंगे, हर जाति में लोग बहुत अच्छा करते हैं। तो अगर कोई बहुत बड़े महापुरुष थे, बहुत बड़े ज्ञानी थे, बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, तो उनके बारे में आप उनको बताओ, या विभिन्न समुदाय के जो गरीब तबके के लोग थे उन्होंने कितनी कठिनाई से मेहनत किया है, पहले उनके बारे में लोग क्या सोचते थे, फिर बाद में बहुत बड़े साइंटिस्ट हो गए, बहुत बड़े डॉक्टर वो बन गए, है ना, या बहुत बड़े इंजीनियर बन गए, या फिर बहुत बड़े उन्होंने बहुत अच्छा काम किया उन्होंने समाज के लिए, वो चीज़ें आप बताओ बच्चों को ताकि उनका कॉन्फिडेंस जो है थोड़ा बढ़ सके। चलिए आगे आ जाते हैं हम लोग। देखिए, एक समावेशी कक्षा में शिक्षक को क्या करना चाहिए, समावेशी इंक्लूसिव जो क्लास होगी उसमें क्या करना चाहिए, यह विश्वास करना चाहिए कि प्रत्येक बच्चे में अपनी योग्यता एवं शक्ति के अनुसरण करने की क्षमता है। या फिर बी नंबर में देखिए यहाँ पर क्या है हमारा, बी नंबर है कि असशक्त अधिगमकर्ताओं के प्रति दया एवं सहानुभूति का भाव प्रदर्शित करना चाहिए। देखिए, सहानुभूति का बिल्कुल भी भाव आपको नहीं रखना है। जो बच्चा अगर मान लीजिए असशक्त है, बिल्कुल सशक्त नहीं, पढ़ने में कमज़ोर है, तो उसके प्रति दया बिल्कुल भी आपको क्लास में नहीं दिखानी है, क्योंकि अगर आप उसको दया जहाँ दिखाए तो अदर बच्चों को लगेगा कि ये कमज़ोर है, तो लोग उसको कमज़ोर आइडेंटिफाई करेंगे, तो इससे उस बच्चे की कॉन्फिडेंस कहीं ना कहीं गिरेगी। तो आपको वहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना है। सी नंबर में आ जाते हैं, बच्चों को अपाहिज बच्चा, मंद बुद्धि का बच्चा आदि के रूप में वर्गीकृत कर दोगे, ये भी आपको बिल्कुल भी नहीं करना, ये तो खतरनाक काम हो गया है ना। चलिए डी नंबर में आते हैं, केवल प्रभिता केवल प्रतिभाशाली एवं योग्य बच्चों पर ध्यान देंगे। देखिए ये जो केवल वर्ड है ना बहुत खतरनाक है ऑब्जेक्टिव में, जहां पर भी केवल आएगा वहां पर वो ऑप्शंस को बिल्कुल खत्म कर देगा, है ना, यानी वो ऑप्शंस हो ही नहीं सकता है। नाइन्टी नाइन परसेंट केसेस में वो ऑप्शन होगा ही नहीं जहाँ पर केवल आ गया। क्लियर है, ये चीज़ ध्यान में रखना। वन परसेंट ऐसा केस हो कि हाँ क्वेश्चन ही वैसा बन रहा हो तब वहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। तो 99% में अगर आपको नहीं आता हो तो जहाँ केवल देखोगे उसी को कट कर दोगे, भैया ये नहीं हो सकता हमारा। तो एक चीज़ ध्यान में रखना, केवल प्रतिभाशाली योग्य बच्चों को पर ध्यान देना ये एक अच्छे टीचर की निशानी नहीं है, आपको सबको साथ में लेके चलना पड़ेगा। तो ऑप्शंस हो जाएगा, ये विश्वास करके चलना चाहिए कि प्रत्येक बच्चे में अपनी योग्यता एवं शक्ति के अनुसरण करने की क्षमता है। तो समावेशी विकास कक्षा में यही चीज़ें मेन कंसेप्ट होता है कि सभी बच्चों के अंदर में क्षमता है, इस बात को सोच करके हम पढ़ाते हैं ना। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा ऐप के बारे में देख लीजिए। DREAM SEWAK IAS ने अपना ऐप को लॉन्च कर दिया है और ये ऐप जो है बीएड 2022 की तैयारी के लिए बिल्कुल डेडिकेटेड होकर के काम कर रहा है। और यहाँ पर आपको ना सिर्फ पेड क्लास बल्कि free notes, free PDF, free study material भी देखने को मिलेगा। जो भी यूट्यूब की क्लास होती है उसकी पीडीएफ भी वहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। और हमने जो पेड कोर्स लॉन्च किया है टॉपर बैच के नाम से, अगर इसको आप अठारह अप्रैल से पहले ज्वाइन करते हो, कोर्स ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है, सात से आठ क्लासेस अब तक हो चुके हैं, लगभग दस चैप्टर हमने जीके का यहाँ पर क्लियर कर लिया है। तो ये छूटा नहीं है आपका, ये वीडियो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में है। अगर आज भी आप ज्वाइन करते हो 18 अप्रैल से पहले तो आपको एक्स्ट्रा 200 का डिस्काउंट मिलेगा। यहाँ पर एक कोड यूज करना पड़ेगा, बैसाखी 200 है ना। कैसे कोड को यूज करना है, और कहाँ पर ये वीडियो मिलेगी कोड यूज करने वाली, उसकी सारी जानकारी इस नंबर पर आपको मिलेगी। अगर आप कोड यूज करना नहीं जानते हो या कोई और आपको दुविधा है कोर्स को लेकर के, तो आप ये जो दिया हुआ नंबर है इस पर कॉल कर सकते हो और पूरी जानकारी ले सकते हो। बस ये सब कुछ आपको 18 अप्रैल से पहले कर देना है। 18 अप्रैल के बाद आओगे तो ट्रिपल नाइन, नौ सौ निन्यानवे रुपये पूरी कोर्स की आपको जो ओरिजिनल फ़ी है वो लगेगी। तो चौबीस निन्यानवे का कोर्स है, सात सौ निन्यानवे में ये कोर्स अवेलेबल है। अगले प्रश्न पर आते हैं। सवाल बहुत अच्छा है। क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि एक विद्यार्थी कक्षा में निम्नलिखित लक्षण प्रदर्शित करता है। पहला तो प्रदर्शन ये है कि पढ़ने के प्रति चिंता बहुत करता है, वो पढ़ना चाहता है, लेकिन उसको अक्षरों, शब्दों और अक्षरों के पहचानने में कठिनाई होती है, उनकी शब्दावली भी अच्छी नहीं है और वो पहले पढ़े हुए पाठ को समझने में, याद करने में भी उनको कठिनाई होती है। तो ये जो प्रॉब्लम है बच्चों के अंदर में, इसमें चार बीमारी का यहाँ नाम लिखा हुआ है, आपको बताना है कि ये कौन सी बीमारी से वो बच्चा ग्रसित है ना, ये बताइए। एक स्वलीन विद्यार्थी के रूप में वो सूचक है वो विद्यार्थी, या फिर एक सृजनात्मक विद्यार्थी के तौर पर आप उसको देखोगे, या फिर वो बच्चा कैसा है कि एक अधिगम और सशक्तता वाला बच्चा है या फिर मानसिक क्षति वाला बच्चा है। जल्दी से बताइए ये जो बच्चा है जिसमें ये क्वालिटी है, वो ये सारी चीज़ें हैं, वो बच्चा कैसा है ना। तो देखिए आंसर क्या होगा यहाँ पर, वो बच्चा जो है हमारा कैसा है, वो बच्चा हमारा अधिगम और सशक्तता वाले विद्यार्थी के रूप में देखा जाएगा, है ना। तो यहाँ पर देख लीजिए जिनका जिनका हंड्रेड में आंसर आ रहा है सी, उनका बिल्कुल यहाँ पर क्या है, करेक्ट है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है यहाँ पर, समावेशन का तात्पर्य है एक विशेष आवश्यकता वाले बच्चे को नियमित कक्षा में शिक्षित करना। चलिए बताइए क्या आंसर हो जाएगा 101 में, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर पूरे समय के लिए, है ना। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया हुआ है, एक थिंकर का नाम है और उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया था वो चीज़ दिया हुआ था और आपसे कुछ क्वेश्चन पूछा जा रहा है। क्वेश्चन है यहाँ पर कि चामस्की के अनुसार भाषा अर्जित करने की एक अंतर्जात क्षमता जो मानव को मानव को जैविक वंशागति के फलस्वरूप प्राप्त कर हमारी अद्वितीय क्षमता है, इसको क्या कहते हैं, क्या कहते हैं बताइए 102 में। देखिए यहाँ पर जितने लोगों का आंसर आ रहा है बी, भाषा अर्जन साधन, उनको बिल, उनका बिल्कुल करेक्ट है। अगले प्रश्न पर आते हैं, सवाल देख लीजिए क्या है। देखिए गैने, गैने जो है यहाँ पर भी थिंकर है, साइंटिस्ट है, साइकोलॉजिस्ट है। इनका कहना है कि गैने द्वारा प्रस्तावित अधिगम का पदानुक्रमिक उच्च उच्चतम स्तर क्या है। तो गैने ने जो अधिगम, जो सीखने की प्रक्रिया है उसको जो एक क्रम में बताया, उसका सबसे हाईएस्ट वाला जो पॉइंट है वो चीज़ बताओ कि आप क्या है। तो आंसर क्या हो जाएगा 104 में, आंसर हो जाएगा ए नंबर में, समस्या समाधान अधिगम। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता वंचित बालक की नहीं है। वंचित बालक की विशेषता इनमें से कौन सी नहीं, जो बालक वंचित है। देखिए जीवन के आधारभूत आवश्यकताओं की अपर्याप्तता को झेलना है ना, जो आधारभूत जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर होती है, बेसिक नीड्स होती है, उसमें वो चीज़ की कमी उसके अंदर में देखने को मिल रही है। ऐसे बच्चे को आप क्या जो है वंचित बच्चा नहीं कहोगे। यानी यहाँ पर सवाल ये पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सी विशेषता वंचित बालक की नहीं है, है ना, वंचित बालक की विशेषता नहीं है। तो ये देखो साफ साफ वंचित बालक की विशेषता है, क्योंकि यहाँ पर आधारभूत आवश्यकताओं की अपर्याप्तता को वो झेल रहा है। बी नंबर में आइए, आधारभूत आवश्यकताओं की जो अपर्याप्तता है, है ना, उसको वो झेल रहा है, ठीक है। बी नंबर में आते हैं, आधारभूत सार्वभौमिक अधिकार प्रदान है उसको, है ना। सी नंबर में भावी मनोशैक्षिक समस्या का संकट उनके पास है, तो ये भी आपका क्या हो गया, ये भी आपका वंचित बच्चे की निशानी हो गई। उसकी स्वाभाविक दर से विकास के अवसरों से वंचित रखना, ये भी हमारी वंचित बच्चे की निशानी हो गई। तो ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, और इसके अलावा ये भी नहीं होगा, तो आंसर हो जाएगा हमारा बी नंबर, आधारभूत और सार्वभौमिक अधिकार। जो आधारभूत उसके अधिकार हैं और जो यूनिवर्सल राइट है वो सब कुछ उसको मिला हुआ है, तो वो बच्चा वंचित कैसे हो जाएगा, है ना। तो बी नंबर यहाँ पर करेक्ट है कि बी नंबर जो है वंचित बच्चे की निशानी नहीं है। 116 में आ जाते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देख लीजिए, बहुत खूबसूरत है। क्वेश्चन है कि सीखने की वह अवधि जब सीखने की प्रक्रिया में कोई उन्नति नहीं होती है तो इसको क्या कहते हैं। देखिए ऐसे सिचुएशन को कहा जाता है सीखने का पठार। तो यहाँ पर जिनका जिनका आंसर बी है उनका बिल्कुल करेक्ट है। अगले प्रश्न पर आते हैं, सवाल देख लीजिए यहाँ पर क्या है 107 में। क्वेश्चन है कि सामान्य संयुक्त कोशिका में गुणसूत्रों के जोड़े की संख्या कितनी होती है। तो देखिए टोटल जो जोड़ा होता है वो कितना होता है, छियालीस होता है, और टोटल जो है छियालीस क्रोमोसोम होता है किसी भी इंसान के अंदर में। और ये जो अगर जोड़ा पूछा जाए तो कितना होता है, तेईस, क्योंकि तेईस गुना दो करोगे तो कितना होता है आपका छियालीस। तो कितना पेयर हुआ, ट्वेंटी थ्री पेयर हुआ। टोटल नंबर ऑफ अगर पूछा जाए तो कितना होगा, फोर्टी सिक्स होगा। अगले प्रश्न पर आते हैं, सवाल देख लीजिए क्या है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? हॉल ने किया था, थॉर्नडाइक ने किया था, हेगार्टी ने किया था, या फिर स्किनर ने किया था? 109 में। चलिए 109 में देखिए यहाँ पर जितने लोगों का आंसर आ रहा है डी स्किनर, उनका बिल्कुल करेक्ट है। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न देख लीजिए क्या है, सीखने में प्रयास व भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? सीखने में प्रयास और भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो याद रखिएगा ये जो सिद्धांत है ये किसके द्वारा दिया गया था? ये सिद्धांत जो है वो दिया गया था थॉर्नडाइक के द्वारा। देखिए इसमें बहुत अच्छी स्टोरी है, है ना। एक इन्होंने देखा, इन्होंने ऑब्जर्व किया थॉर्नडाइक ने। एक मिनट आप सुन लीजिए स्टोरी क्या है कि बिल्ली जो है ना, एक बिल्ली है, वो बिल्ली क्या कर रही है, बार बार मछली को पकड़ना चाह रही है, लेकिन बार बार वो फेल हो रही है, है ना। तो अंततः वो बिल्ली जो है फेल होते होते, वो सीखते सीखते क्यों फेल हो रही है और वो अपने में बदलाव करते करते फाइनली वो मछली को पकड़ ही लेती है। तो इन्होंने थॉर्नडाइक ने यहीं से एक सिद्धांत निकाला। इन्होंने कहा कि सीखने में प्रयास व भूल होती है लेकिन अंततः जो है सफल हो जाता है व्यक्ति, है ना। तो जब भी कोई काम करते हैं तो आप फेल कर जाते हैं, आप जो है कहीं ना कहीं उसमें क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, या फिर आप जो है उसको कर नहीं पाते हैं पहली बार में, दूसरी बार में, लेकिन आप जब उनकी कमियों को ढूंढते हैं, उसको पूरा करते हैं तो आप फाइनली सफल हो जाते हैं। यही थॉर्नडाइक का सिद्धांत था, है ना। चलिए तो अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला अगला प्रश्न है, हम किसी बच्चे को पिछड़ा कहते हैं, हम किस बच्चे को पिछड़ा कहते हैं? तो ऐसा बच्चा जिसका प्राप्तांक जो है उसकी कक्षा का निम्नतम अंक होता है, है ना, ऐसे ही बच्चों को हम लोग क्या कहते हैं, पिछड़ा बच्चा कहते हैं। तो आंसर हो गया यहाँ पर ए नंबर। अगले प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न है, उचित उत्प्रेरक परिवेश स्थितियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक है? उचित प्रेरक परिवेश स्थितियों के लिए कौन सा सबसे आवश्यक है? बैठने की व्यवस्था, स्थिर एवं शांतिपूर्ण परिवेश, सहयोगी एवं स्पर्धामूलक समूह स्थिति, या फिर इनमें से सभी। तो बताइए 112 में आंसर क्या होगा। देखिए अगर आपको एक अच्छा वातावरण चाहिए पढ़ाई के लिए, है ना, तो आपको बैठने की समुचित व्यवस्था, स्थिर और शांति परिवेश भी चाहिए और स्पर्धामूलक स्थिति भी चाहिए। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर। तो जिनका जिनका आंसर भैया यहाँ पर आ रहा है डी नंबर, इनमें से सभी उनका बिल्कुल करेक्ट है। अगले प्रश्न पर आते हैं। देखिए, बच्चे का विकास निम्न में से किसका परिणाम है? अनुवांशिकता का, पर्यावरण का, अनुवांशिकता तथा पर्यावरण के मध्य अन्योन्य क्रिया का, या फिर आर्थिक क्रिया का। बताइए 113 में। देखिए आंसर यहाँ पर आ जाएगा सी नंबर। जो बच्चे का विकास होता है वो उनकी वांशिकता, अनुवांशिकता और साथ ही साथ पर्यावरण में जो यहाँ पर इंटरेक्शन होता है ना पर्यावरण के साथ उनकी अनुवांशिकता का, तो वहीं से जो है क्या होता है हमारा बच्चे का विकास होता है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला सवाल देख लीजिए क्या है, कक्षा कक्ष में छात्रों की इच्छा को प्रभावित करने वाले बाह्य कारक कौन से हैं? संवेग, भावुकता, जटिलताएं। बताइए क्या आंसर होगा। बी नंबर में छात्रों की अभिवृत्तियां, सी लक्ष्य एवं अभिप्राय, या फिर डी संस्कृति एवं प्रशिक्षण। जल्दी से बताइए कक्षा कक्ष में छात्रों की इच्छा को प्रभावित करने वाले बाहर के कारक कौन से हैं? तो आंसर क्या हो जाएगा डी संस्कृति एवं प्रशिक्षण। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न देख लीजिए क्या है यहाँ पर, शिक्षण समझ के क्रियाकलापों के स्तर को बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण विषय कौन सा है? प्रबंधन, कुशल प्रशासन, योग्य शिक्षा या फिर इनमें से सभी। 115 में मैंने बताया था आपको कि जहां पर भी इनमें से सभी आए वही हमारा क्या होगा, ज़्यादातर चांस है 95% केस में कि वही हमारा आंसर होगा। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर, इनमें से सभी। अगले प्रश्न पर आते हैं। देखिए कोलबर्ग का सिद्धांत निम्न में से किस विकास से संबंधित है? कोलबर्ग का सिद्धांत भाषा से, सामाजिक विकास से, नैतिक विकास से या फिर शारीरिक विकास से। कोलबर्ग का जो सिद्धांत था वो किससे संबंधित है? 117 में देखिए आंसर हो जाएगा नैतिक विकास। जिनका जिनका आंसर यहाँ पर सी नैतिक विकास आ रहा है उनका बिल्कुल करेक्ट है। अगले प्रश्न पर आते हैं। देखिए अगला सवाल है यहाँ पर, दिए हुए प्राप्तांकों के समूह में जो प्राप्तांक बहुधा सबसे अधिक बार आता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? 120 में 120 नंबर में देखिए जिनका जिनका आंसर यहाँ पर आ रहा है ए बहुलक, उनका बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला सवाल बिल्कुल हमने खत्म कर दिया सारे क्वेश्चंस को। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इन सारे प्लेटफॉर्म पर DREAM SEWAK IAS लिखें, वहां पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। और ये हमारा क्लास टाइमिंग है साढ़े आठ बजे मॉर्निंग में हमारी क्लास चलती है ऐप पर। कल संडे है लेकिन कल भी मॉर्निंग में एक क्लास चलेगी जुडिशरी को लेकर के, तो इसको जरूर ज्वाइन करें। और मंडे को हमारा जो है टेस्ट होगा उसको भी आपको ज्वाइन करना है। तो देख लीजिए जो हमारा शाम वाली क्लास है यूट्यूब पर वो सात बजे चलती है और जीके जीएस की क्लास सात पैंतालीस में चलती है। ये हमारा नंबर है nine zero six double five double eight double zero three, इस पर आप कॉल करके कोर्स से रिलेटेड सारी जानकारी ले सकते हैं। Thank you so much. मिलते हैं फिर थोड़ी देर में ही सात पैंतालीस वाली वीडियो में, जिसमें हम लोग MOCK TEST 2 को लगाएंगे। Okay, bye bye.